इस क्वेश्चन में हमें रेडियस निकालना है, तो इस ये राइट एंगल ट्रायंगल है, तो पहले ए सी पता कर लो, तो हाइपोटेनियस है तो इसका स्क्वायर 5 का स्क्वायर 25 हो जाएगा और 12 का स्क्वायर 144 और रूट कर दोगे तो ये आ जाएगा 169। इट मीन्स ये कितना आ जाएगा 13। तो आपकी ए सी आ गई 13। अब इसका एरिया ए बी सी का एरिया इजकल टू, देखो ये तीन ट्रायंगल में कन्वर्ट हो जाएगा और ये तीनों ट्रायंगल कैसे हैं, राइट एंगल ट्रायंगल है। तो total area of A B C equal to लिखोगे एरिया ऑफ ओ बी सी, ये देखो मैंने लिख दिया है पूरा, और ये सब राइट एंगल ट्रायंगल हैं, तो ये तो one by two base twelve into height five हो जाएगी, और ऐसे इसका भी बी सी इंटू are हो जाएगा, देखो ये मैंने लिख दिया, ये सब राइट एंगल ट्रायंगल का फार्मूला है। अब इन तीनों में अगर one by two R common कर लो तो B C plus A C plus A B, तो एक शॉर्टकट फार्मूला बन जाता है, ये तीनों साइड का सम है। तो area of A B C equal to one by two into R into perimeter of triangle A B C, ये एक शॉर्टकट फार्मूला बन जाता है आपका। तो यहाँ क्या आ जाएगा, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, सिक्स आ गया और सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, और ये हो गया one by two into R into perimeter of triangle 5 ये है, 12 ये है, तो ट्वेल्व फाइव सेवनटीन हो गया, और ये कितना आपने फाइंड आउट किया था 13। तो तीनों को जब ऐड करोगे तो टोटल कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 30, क्योंकि 12 और 5 17 एंड 30, तो ये हो गया 30, टू वन जा टू एंड टू फिफ्टीन जा, तो ये आपका हो गया R into fifteen is equal to thirty. तो 15 से जब डिवाइड करोगे तो are is equal to fifteen one जा फिफ्टीन, फिफ्टीन टू जा थर्टी, यानी रेडियस कितना आ गया, 2 आ गया, 2 सेंटीमीटर। इट मीन्स बी वाला ऑप्शन आपका सही है। ये एक लॉन्ग क्वेश्चन में भी आता है, तो शॉर्ट क्वेश्चन में जब भी आए तो आप यही फार्मूला यूज करो, area of triangle A B C is equal to one by two into radius into perimeter of triangle A B C. ये हमेशा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए आप यही फार्मूला आप अप्लाई करिएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में हम यही फार्मूला अप्लाई करेंगे।